दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम भारत के AMCA और चाइना के F C thirty one fighter jet का डिटेल में कंपैरिजन करने वाले हैं। इस कंपैरिजन को करने के पीछे कारण यह है कि जल्द ही चाइना की तरफ से पाकिस्तान की वायुसेना को अपने F C thirty one fighter jet दिए जाएंगे और पाकिस्तान की तरफ से यह प्लानिंग की गई है कि हम भविष्य में 100 के आसपास चाइना के F C thirty one fighter jet को अपनी वायुसेना में शामिल करेंगे। और अब बात करते हैं दोनों ही फाइटर जेट के टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के बारे में। जो हमारा AMCA फाइटर जेट होने वाला है उसकी लंबाई सत्तावन दशमलव नौ फीट होने वाली है। वहीं पर चाइना के F C thirty one fighter jet की लंबाई छप्पन दशमलव नौ फीट होने वाली है, यानी कि हमारा AMCA फाइटर जेट थोड़ा लंबा फाइटर जेट होने वाला है। वहीं पर हमारे AMCA फाइटर जेट के पंखों की चौड़ाई छत्तीस दशमलव छह फीट होने वाली है। वहीं पर चाइना के F C thirty one fighter jet के पंखों की चौड़ाई सैंतीस दशमलव नौ फीट होने वाली है, यानी कि पंखों की चौड़ाई के मामले में F C thirty one fighter jet थोड़ा चौड़ा फाइटर जेट होगा। और अब बात करते हैं दोनों ही फाइटर जेट की हाइट की। हमारे AMCA फाइटर जेट की हाइट चौदह दशमलव नौ फीट होगी। वहीं पर चाइना के F C thirty one fighter jet की हाइट पंद्रह दशमलव नौ फीट होगी, यानी कि चाइना का F C thirty one fighter jet थोड़ा ऊंचा फाइटर जेट होने वाला है। हमारे AMCA फाइटर जेट का एमपीटी वेट बारह हजार किलोग्राम होगा। वहीं पर चाइना के F C thirty one fighter jet का एमपीटी वेट साढ़े तेरह हजार किलोग्राम होगा। हमारे AMCA फाइटर जेट के अंदर जनरल इलेक्ट्रिक के दो F four one four engine लगे होंगे, जो ड्राई अवस्था में सत्तावन दशमलव आठ किलो न्यूटन के थ्रस्ट को जनरेट कर सकेंगे और आफ्टर बर्नर के साथ ये इंजन सत्तानवे दशमलव नौ किलो न्यूटन के थ्रस्ट को जनरेट कर सकेंगे। वहीं पर चाइना के F C thirty one fighter jet के अंदर भी दो ही इंजन लगे होंगे और चाइना अपने F C thirty one fighter jet के अंदर डब्ल्यू एस थर्टीन नाम का इंजन लगाने वाला है, जो ड्राई अवस्था में छप्पन दशमलव पिछहत्तर किलो न्यूटन के थ्रस्ट को जनरेट करता है और ये इंजन आफ्टर बर्नर के साथ सतासी दशमलव दो किलो न्यूटन के थ्रस्ट को जनरेट करता है। लेकिन जो ये डब्ल्यू एस थर्टीन इंजन है, इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही ज्यादा खराब रही है। चाइना इन इंजनों का इस्तेमाल इस समय अपने J F seventeen thunder fighter jet में भी करता है और J F seventeen thunder fighter jet की परफॉर्मेंस से आप पहले ही वाकिफ होंगे। AMCA फाइटर जेट का मैक्सिमम टेक ऑफ वेट पच्चीस हजार किलोग्राम होने वाला है। वहीं पर चाइना के F C thirty one fighter jet का मैक्सिमम टेक ऑफ वेट अट्ठाईस हजार किलोग्राम होने वाला है, यानी कि F C thirty one fighter jet अपने साथ में थोड़े ज्यादा वेपन को कैरी कर सकेगा।
हमारे AMCA फाइटर जेट की स्पीड दो दशमलव पंद्रह मैक होने वाली है, यानी कि 2600 किलोमीटर के आसपास। वहीं पर चाइना के F C thirty one fighter jet की स्पीड एक दशमलव आठ मैक होने वाली है, यानी कि 2222 किलोमीटर प्रति घंटा। स्पीड के मामले में हमारा AMCA फाइटर जेट काफी ज्यादा तेज फाइटर जेट होने वाला है। AMCA फाइटर जेट की सर्विस सीलिंग यानी कि हमारा AMCA फाइटर जेट कितनी ऊंचाई तक उड़ान भर सकेगा, तो हमारा AMCA फाइटर जेट पैंसठ हजार फीट की ऊंचाई तक उड़ान भर सकेगा। वहीं पर चाइना का एफ सी थर्टी वन केवल बावन हजार फीट की ऊंचाई पर ही उड़ान भर सकेगा। AMCA फाइटर जेट की फ्यूल कैपेसिटी पैंसठ सौ किलोग्राम होगी। वहीं पर चाइना के F C thirty one fighter jet की फ्यूल कैपेसिटी पचपन सौ किलोग्राम के आसपास होगी। AMCA फाइटर जेट अपने साथ में पैंसठ सौ किलोग्राम के पेलोड को लेकर जा सकेगा। वहीं पर चाइना का F C thirty one fighter jet अपने साथ में सात हजार किलोग्राम के पेलोड को लेकर जा सकेगा। AMCA फाइटर जेट की रेंज 3240 किलोमीटर होने वाली है, यानी कि एक बार फ्यूलिंग होने के बाद हमारा AMCA फाइटर जेट 3240 किलोमीटर दूरी तक जा सकेगा। वहीं पर चाइना का F C thirty one fighter jet एक बार फ्यूलिंग होने के बाद केवल 2400 किलोमीटर दूर तक ही जा सकेगा, यानी कि हमारा AMCA fighter jet F C thirty one fighter jet से ज्यादा लंबे ऑपरेशन को अंजाम देने में सक्षम होगा। AMCA फाइटर जेट की कॉम्बैट रेंज यानी कि हमारा AMCA फाइटर जेट कितनी दूर जाकर हमला कर कर वापस आ सकेगा, तो हमारा AMCA फाइटर जेट 1620 किलोमीटर दूर जाकर हमला कर कर वापस आ सकेगा। वहीं पर चाइना का F C thirty one fighter jet केवल 1200 किलोमीटर दूर जाकर ही हमला कर कर वापस आ सकेगा। एवियोनिक्स के तौर पर हमारे AMCA फाइटर जेट के अंदर उत्तम ऐसा रेडार लगा होगा जो काफी पावरफुल रेडार होने वाला है। वहीं पर चाइना के F C thirty one fighter jet के अंदर K L J seven A ऐसा रेडार लगा होगा, यानी रेडार तो चाइना ने अपने F C thirty one fighter jet में ठीक ठाक लगाया है, लेकिन ओवरऑल फाइटर जेट की परफॉर्मेंस को देखा जाए तो हमारा AMCA fighter jet F C thirty one fighter jet से काफी ज्यादा एडवांस फाइटर जेट होने वाला है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि इस कंपैरिजन को देखने के बाद आपको क्या लगता है कि AMCA फाइटर जेट ज्यादा शक्तिशाली होगा या फिर आपका ये मानना है कि चाइना का F C thirty one fighter jet ज्यादा शक्तिशाली होने वाला है। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a good day.